सो आगता है आप सभी का यूटूब चैनल में दोस्तों आप सभी के लिए बड़ी खिवर हो मोदी सरकार के तरप से आई बड़ी खिवर जी हाँ हैं तो आगे आपको फुल डेटल के साथ बताएंगे तो वीडियो को लाइक कीजिए सेर कीजिए चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बैल को और उनकर लीजिए तो चलिए आपको बताते हैं जी आपको बता दें अगर आपके घर में पेंसन भोगी हैं वुजर्ग प्रवगियों को 30 नमबर से पहले अपना जीवन पिर्माड पत्र जमा करना होगा यह पिर्माड पत्र उनके बैंक के फिर घर में जमा किया जा सकता है जहां आपकी पेंसन आती हो जी आपको बता दें यह नियम एक अक्टूबर 2000 के से लागू किया गया है यदि पेंसन भो है क्योंकि आजकल कई वैंक और लैन या फिर डोर स्टेम बैंकिंग की सुब्दा देते हैं आपको बस उन्हें फोन करना है और उनके पृति निवर्दू को अपने घर बुला कर वनवा सकते हो जी आपको बता दें पेंसन के लिए कुछ नियम होती है जिन में से एक नियम यह भी है कि पेंसन वेक्ति के खाते में तब तक आएगी जब तक बहे जीवत है जो वेक्ति सरकार से पेंसन ले रहा है और मर जाता है लेकिन परिवार वस तत को शिफाता है और पेंसन लेता रहता है तो यह एक अपरादी है इसलिए हर पेंसन बहुग को हर साल अपने जी वेक्ती अभी भी इस दुनिया में है पहले ऐसा हुआ करता थे कि बुज़र्गों को जीवन परमाड़ पत्र वनमाने के लिए जाना पड़ता था और फिर अधिकारी खुद उन्हें देखकर उनका जीवन परमाड़ पत्र बनाते थे लेकिन अब ऐसा नहीं है करना काल के बा जीवन परमाड़ पत्र जिसे जीवन परमाड़ पत्र के लिए रूप में भी जाना जाता है पेंशन बोग्यों के लिए अरेस्त का एक आवस्तक दस्ता बेज है जो कि इस बात के कारण परमाड़ के रूप में कार्य किया जाता है बहे अभी भी जीवत है या परमाड़ प सोच करना है और पेंशन भोगी को कार्य कुर्म की उनकी मुर्तिव के बाद वुक्तान जारी नहीं रहा है जिए तो सरकार ने इस पे नयनियम लागू किये हैं अब आपको 30 नमूंबर तक अपना जीवन परमाण पत्र जम्मा करना है तब ही आपको पेंशन मिलेगी नहीं तो आपको पेंशन में दिक्कत हो सकती है ठीक है तो दोस्तों यह आपकी वीडियो कैसे लगा कमेंट में इस वीडियो को लाइक कर दें सेर कर दें चैनल को सब्सक्राइब कर ले हूँ आपने अपना कीमती समधिया इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद थैंकियो सो झाल कर देंस